दिल्ली विधानसवा चुनाफ के बाद आने वाले समय में होने जा रहा है बिहार विधानसवा चुनाफ 2020 यहां पर बिहार में चुनाफ होंगे इसके अलावा कौन जीत सकता है सर्व सर्वे सामने आ चुका है बिहार विधानसवा चुनाब 2020 और 2020 दिल्ली में चुनाब हुआ है और दिल्ली में जो सिरकार के आकड़े बने हैं वो कहीं न कहीं BGP को और कॉंग्रेस को सोच में डाले हुई है आखिर उन से कौन सी बड़ी गलतियां हुई है बना दें आपके लिए कि बिहार में पांच और नो में बोटिंग होती है और पहले जो बोटिंग हुई थी वो बारक टूवर को ही ती जबकि इसके नतीजे जो थे वो आठ नमबर को सामने आएंगे लेकिन 2020 में क्या आखड़े बनेंगे और कब इसका अ नाउंस होगा लेकिन इसके बाद पश्चिम बंगाल भी यहां पर चुनाव होने वाले हैं 2021 के सुरवात में उसके लिए भी आखड़े आपको दिखाने वाले हैं अगर बिहार में बिधान सबाच चुनाव 2020 की बात करें तो पोश्टर बार अभी सिर्प प्रारम हो चुके हैं यानी विः विधान सबाच चुनाव चुनाव के आपक्रे और सरवे सामने आने लगे हैं और आप कई नge कई इसकी तैयारिया पार्टियों ने सुरू कर दी हैं और यहां पर पोश्टर वार इंग दूत्रे पर की जा रहे हैं लेकिन विधान सबाच चुनाव की दिखाएंगे 243 सीटे बिधान सबा विहार से आती है और 122 सीटों पर पूर बहुमत की सरकार बन जाती है इससे पहले जो तरकोणी है यहाँ पर गड़बंदन हुआ था उस गड़बंदन को यहाँ पर सरकार बनाने का मोकमला लेकिन नितिस कुमार जादा समय तक यहाँ पर बिहार विधान सबा चुनाब मैं उतर चुके है इसफर सर्वेज सामने आ रहा है अगर लालू पित्साद बाहर आ जाते हैं आरज़डी विधान सबा चुनाब 2020 के लिए मजबूत होगा इसफर सर्वेज है ऐस कहने वाले लोग जो है वो है 80% लोग एक बांते है कहीं कुछ और सर्वेज आपको देखाते हैं क्या आरज़डी में तेज पित्ताप और तेजस्री के बीच सब कुछ ठीठाक है नहीं कहने वाले 35 जब कहने वाले यहां पर 65% लोग इसके पक्ष में हैं इसके अलावा क्या विहार विधान समझनाम में गड़बंदन सब से मजब आने के आकड़े तक पहुझेगी इसके अलावा कुछ और भी पार्टियां है छोड़ी पार्टियां है वो क्या आकड़े बनते होने के आपको दिखाने वाले हैं इसके पहले कुछ और सर्वेज कौन बिहार में सबसे अच्छा मुकमंत्री बन सकता है देकि तीन परसेंट कि अगर बात के तो 36% लोग उनको मानते हैं कि वो बिहार के फिर से मुकमंत्री बन सकते हैं जबकि 44% जो लोग है वो तेजसरी यादाव के पक्ष में यहां पर मानते हैं कि वो मुकमंत्री बन सकते हैं बिहार बिधान सुबा चुनाव की अगर बात करें तो बीजी पी और से मुकमंत्री हो सकता है तो आपकी राय क्या है क्या बीजी पी का ही मुकमंत्री होना चाहिए या पर नीतिस कुमार के अगवाई में बीजी पी चुनाव लड़ना चाहिए तो अपनी राय कमरेख से दे सकते हैं और अगर यहां पर आकड़े आपको दिखा ले डो हजार इसमें किस पार्टी को 50 सीटे जा सकती है आर्जेडी के लिए 90 सीटे जा सकती है आर्जेडी और कॉंग्रिस का गड़बंदन होता है तो 120 सीटों तक पहुंच सकते हैं यह आपकरे कई बड़ एकसार लोगों के आपकरे निकल कर सामने आ रहे हैं के अलावा बीजी पी और जेडी के बीच गड़बंदन होता है तो 110 के आकड़े तक यह पहुंच रहे हैं इसके अलावा कुछ और पार्टी को एक एक दो दो सीटे जा सकती है और अन्य के खाते में 8 सीट यहापा जा सकती है तो इस वार यहाँ पर कैसकती है कि गड़बंदन की ही सरकार बनने वाली और अरवेन के जीवाल विकास के दामवार जीत गए लेकिन क्या आप यहाँ पर सरकार बीजिपि किये है देहार के अंदर तो बीजिपि कितना यहां पर बड़ा फलट बार करपाईगी तो अपनी राय कमडबोप शेदी ।ो अपनी राय कमडबाप से दीजिये या आपकी